Hello everyone, welcome to my channel. कैसे हैं आप? आई होप आप सभी अच्छे होंगे। सो yes, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे PATNA UNIVERSITY, पटना विश्वविद्यालय की, जो कि बी प्लस ग्रेडेड है, नैक की तरफ से एक्रेडिटेड है एंड इनकी तरफ से इनवाइट किए गए हैं applications for PhD admission test 2022। Link क्या है, सब्जेक्ट्स क्या क्या है, नोटिफिकेशंस कहाँ से मिलेगा, उन सारी चीज़ों को हम आज के इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। वीडियो हेल्पफुल लगे तो प्लीज़ इसे शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा अगर अभी तक नहीं किया है। सो, देखिए, सबसे पहले आप इनके ऑफिशियल वेबसाइट pup.ac.in पे विजिट करिएगा, राइट। ये लिंक जो, जो है वो डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। सो, यहाँ पे विजिट करते ही आपको दिख रहा होगा PhD admission test. Let me change the colour first. So yes, PhD admission test 2022 link, right. तो डायरेक्टली इस पर क्लिक कर लीजिएगा और कुछ नहीं करना, यहीं पे सारी इन्फॉर्मेशन हैं। तो लास्ट डेट है ट्वेंटी एट्थ ऑफ जैन, अट्ठाईस जनवरी 2023, यहाँ पे लास्ट डेट है अप्लाई करने की। सो, अगर करना हो तो उससे पहले करिएगा। देन टेस्ट कब है, तो 25 फरवरी को आपका एंट्रेंस टेस्ट होगा। चांसेस यही है कि पटना में ही होगा, यही यूनिवर्सिटी कैंपस में होगा, बाकी देखते हैं। सो क्राइटेरिया क्या है, आपके पास मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए 55% मार्क्स के साथ, 55% मार्क्स के साथ आपके पास परास्नातक मास्टर्स होना चाहिए या इक्विवेलेंट ग्रेड बी हो। 5% रिलैक्सेशन भी है जो भी S C S T E B C B C है, तो बेसिकली इसी ये लाइक स्टेट के जो रूल्स होते हैं ना वही फॉलो होंगे, बिकॉज ये एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। सब्जेक्ट्स कौन कौन से हैं, सो हिंदी है, इंग्लिश है, Sanskrit, Maithili, Arabic, Persian, philosophy, music and Urdu. Then social sciences में history is there, then pol science, home science, A I H C, sociology, economics, psychology, P M and I R, then geography या ज्योग्राफी। देन साइंस में physics, chemistry, zoology, botany, geology, maths and stats. Then commerce भी है, लॉ भी है, एजुकेशन भी है। एप्लीकेंट जो है लास्ट डेट के बाद अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर पाएंगे पैट 2022 एंड जो उनका एडमिशन टेस्ट है PhD admission test 2022। देन आप यहाँ पे एडमिट कार्ड एप्लीकेशन नंबर वगैरह से डाउनलोड कर पाएंगे। रिमेंबर, आई मीन याद रखिएगा जो भी आपके क्रेडेंशियल्स हैं। यस, तो यस, उसके बाद देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है कि रजिस्ट्रेशन के थ्रू आपको एप्लीकेशन नंबर सेंड होगा, उसे याद रखिएगा, वो और रिक्वायर्ड होगा हर चीज़ के लिए, राइट। नेक्स्ट क्या करना है आपको कि आपको यहाँ पे क्लिक करना है, टिक करेंगे, उसके बाद प्रोसीड कर सकते हैं। बट उससे पहले जो इंस्ट्रक्शंस है ना, जो आपने पीडीएफ देखा भी होगा अभी तक शायद, तो यस इसे हम देखेंगे। तो एक बार जस्ट प्रोसीड कर लेते हैं, उसके बाद हम इस इंस्ट्रक्शन को ओपन करेंगे। यस, इसी पे क्लिक करके आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। सो क्लिक करिएगा, देन यू कैन प्रोसीड। इसके बाद यहाँ पे देखिए ऑप्शन है, आप अपने फोन, मोबाइल नंबर एंड बाकी यस मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे, ओटीपी आएगा, उसके बाद जो भी प्रोसेस है वो आप कंटिन्यू कर सकते हैं। आई एम नॉट श्योर क्या क्या है। सो यस, इसी के थ्रू आपको अप्लाई करना है। एंड अब हम देखते हैं इंफॉर्मेशन इंस्ट्रक्शंस को।
जी तो ये है notification PhD admission test 2022 Patna university. So online application invite किए गए हैं, सिक्स जनवरी से स्टार्ट हुए हैं, ट्वेंटी एट्थ जनवरी लास्ट डेट है। एंट्रेंस होगा ट्वेंटी फिफ्थ ऑफ फेब को। फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स के साथ मास्टर्स है तो आप एलिजिबल हैं। स्टेट के रूल्स फॉलो होंगे, फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन भी है। इन सभी सब्जेक्ट्स में टेस्ट होगा, हमने देख लिया है ऑलरेडी सब्जेक्ट्स को। फिर यहाँ पे कुछ गाइडलाइंस है, तो पैट के लिए मास्टर्स डिग्री होनी चाहिए, देख लिया आपने। एंड यस, बाकी एग्जेम्पशंस किन्हें किन्हें मिला हुआ है वो देखते हैं। तो देखिए, अगर आपके पास U G C, C S I NET है या गेट है, एम एच आर डी कोई भी स्कॉलरशिप है, फेलोशिप है, इंस्पायर फेलो हैं, कोई किसी भी एजेंसी के थ्रू फेलोशिप मिलेगी, जे आर एफ हैं आप, तो आपको यस आप एग्जेम्प्टेड हैं। ओके, बट हाँ एक और चीज़ देखिए, यहाँ लिखा who have secured grants for research such as fellowship, तो इसका मतलब ये है कि सिर्फ नेट है तो आप एग्जेम्प्टेड नहीं हैं शायद। तो अभी हम आगे देखते हैं। वैसे हाँ, क्योंकि इसमें क्लियरली मेंशन है जिन्हें ग्रांट मिलेगा फॉर रिसर्च, राइट, ये इंपॉर्टेंट है। तो चाहे वो नेट के थ्रू हो या किसी के भी थ्रू हो, बट यहाँ गेट भी लिखा है तो शायद आपको एक बार इसे कंफर्म कर लेना चाहिए अप्लाई करने से पहले। एंड येस, उसके अलावा आप असिस्टेंट, एसोसिएट या प्रोफेसर वगैरह हैं तो आप भी एग्जेम्प्टेड हैं। नॉन टीचिंग एम्प्लॉय जो है यूनिवर्सिटी के 55% मास्टर्स में तो आप भी एलिजिबल हैं। And then procedure, so PAT जो है दो पेपर्स होंगे, दोनों हंड्रेड हंड्रेड मार्क्स के होंगे, टू हंड्रेड मार्क्स का आपका एंट्रेंस होगा। पहले जो है एम सी क्यूज़ वगैरह ही होंगे, फर्स्ट पेपर में आपके subject, I mean sorry research aptitude वगैरह एंड जनरल क्वेश्चंस होंगे। हंड्रेड मार्क्स का जो पेपर टू होगा वो सब्जेक्टिव टाइप का होगा एंड वो आपके सब्जेक्ट का होगा। जो पीजी सिलेबस है ना PATNA UNIVERSITY के, उसी को फॉलो करके ही क्वेश्चंस होंगे। इंटरव्यू ट्वेंटी मार्क्स का होगा एंड सभी को इंटरव्यू देना है। फिफ्टी परसेंट मार्क्स ओवरऑल रहेंगे जनरल के, तो आप एलिजिबल होंगे इंटरव्यू के लिए। फोर्टी फाइव परसेंट है रिजर्व कैटेगरी कैंडिडेट्स के लिए। नेक्स्ट यहाँ पे जो है जो सिलेक्शन है वो ओवरऑल कंबाइंड जो मेरिट होगी उसके बेसिस पे होगा। पेपर वन में एम सी क्यूज जो है वो फिफ्टी होंगे, ठीक है, fifty M C Qs, one hour, no negative marking, O M R sheet पे होगा स्टूडेंट्स। बट हाँ, जो क्वेश्चन बुकलेट है पता नहीं क्यों नहीं देते, बट हाँ कहीं भी जो मोस्ट ऑफ द टाइम्स आप देखेंगे तो PhD का जो एंट्रेंस होता है ना, वो जो क्वेश्चन क्वेश्चन पेपर है, क्वेश्चन बुकलेट है, वो आपको नहीं मिलती। मैक्सिमम केसेस में तो ऐसा होता है, बट जैसे पहले सी यू सी ई टी होता था तो उसमें मिलती थी, बट यूनिवर्सिटी जो स्पेसिफिक करवाती है ना उसमें नहीं मिलता है। बट यस एनी वे, इसीलिए आप देखते हैं हर यूनिवर्सिटी का जो पेपर है ना वो आपको नहीं मिल पाता। कमेंट में भी आप बोलते हैं बट मैं, मैं कैसे प्रोवाइड कर सकती हूँ, मुझे नहीं पता ना। बट जैसे इग्नू है तो वो सी बी टी मोड से होता है या जे एन यू ई भी होगा, तो जितना मुझे पता है वो सब आप डाउनलोड कर पाएंगे, क्योंकि वो आपको जो जैसे नेट का एग्ज़ाम होता है फिर क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाता है ना, वैसे ही तो इन कुछ यूनिवर्सिटीज़ का मिलता है। बट हाँ, हर यूनिवर्सिटी जैसे PATNA UNIVERSITY है तो यहाँ का आपको नहीं मिलेगा, right. Next paper two subjective होगा, टू आवर्स का होगा। And yes, distribution of marks भी दिया है, तो तीन ग्रुप में होगा, थर्टी फोर्टी थर्टी मार्क्स का group A thirty, group B forty, group C thirty. तो ये क्वेश्चंस कितने होंगे, कितने मार्क्स से होंगे, ये लिखा हुआ है। तो बेसिकली पहला ऑब्जेक्टिव दूसरा सब्जेक्टिव होगा।
नेक्स्ट पूरा एक्सप्लेन भी किया है, जैसे ग्रुप ए है ना तो उसमें क्या होगा कि एट शॉर्ट टाइप क्वेश्चंस होंगे जिनमें से फाइव आपको करने हैं, बी में सेवन में से फोर करने हैं एंड सी में फोर में से टू करने हैं, ठीक है। एंड वर्ड्स भी लिखे हुए हैं कितने के होने चाहिए। उसके बाद एंट्रेंस टेस्ट का डेट है, फिर टाइम है एंड ये चीज़ें हमने देखी है। फिर रिजल्ट आएगा, स्क्रूटनी वगैरह नहीं होती है। एंड बाकी सिलेबस क्या है पेपर वन का, पेपर टू का, वो यहाँ पे मेंशन किया गया है, तो आप वो यहाँ से देख सकते हैं। बहुत अच्छे से ये चीज़ें बताई गई हैं, वैसे कितने मार्क्स का किस सेक्शन का क्वेश्चन होगा एंड I am hopeful कि यही चीज़ें फॉलो भी होंगी। नेक्स्ट यहाँ पे यस, तो बस यही इन्फॉर्मेशन है PATNA UNIVERSITY के PhD admission से रिलेटेड। सीट्स कितनी हैं नहीं बताई गई हैं एज ऑफ नाउ, तो मुझे तो नहीं मिला नोटिफिकेशन। बाकी हाँ, आप फ़ी पे करने से पहले एक सारी चीज़ें देख के कंफर्म कर लीजिएगा, उसके बाद ही जो फाइनल स्टेप है फ़ी पेमेंट वो करिएगा, राइट। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दीजिए and thank you so much for watching this video.